नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज के मुख्य समाचार। फ्रांस के साथ भारत के इस डील से कांपेंगे चीन पाकिस्तान। समझौते के लिए आए विदेशी मेहमान। चीन के रोबोट डॉग ऑटोमेटिक राइफल से करते हैं गोलियों की बौछार। जंग में उतरे तो मचा देंगे तबाही। जेब में नहीं कौड़ी, लेकिन न्यूक्लियर टेस्ट पर खूब झूमा पाकिस्तान। वर्षगांठ पर देश में कर दिया छुट्टी का ऐलान। ऋषि सुनक के एक ऐलान से बढ़ न जाए भारत की टेंशन, लटक सकती है ब्रिटेन संग यह डील। जानिए भारत के लिए क्यों जरूरी है FTA. यूक्रेन ने पश्चिम देशों की मिसाइलें रूस पर दागी तो पंजाब तो अंजाम बहुत बुरा होगा, पुतिन की वार्निंग। Akash, Pinaka, BrahMos, Tejas जैसे घातक हथियार बेचने में भारत बना रहा दबदबा। अब खबरें विस्तार से। भारत सरकार और फ्रांस के बीच राफेल मैरीन फाइटर जेट की डील होने वाली है। फ्रांस के अधिकारी भारत आ चुके हैं। पचास हजार करोड़ रुपए की इस डील से भारत को 26 राफेल एम फाइटर जेट मिलेंगे। यह बातचीत 30 मई 2024 को होने की संभावना है। फ्रांस की तरफ से आए अधिकारी भारतीय रक्षा मंत्रालय के अधिकारियों से मिलेंगे, नेगोशिएशन शुरू होंगे। डील पक्की होने के बाद फ्रांस 26 राफेल एम फाइटर जेट भारत को देगा, जिन्हें आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रमादित्य पर तैनात किया जाएगा। फ्रांस ने इसके लिए जारी टेंडर के हिसाब से पिछले साल दिसंबर में ही अप्लाई किया था। इस फाइटर जेट के आने के बाद भारतीय विमान वाहक युद्धपोतों पर तैनात मिग 29 के फाइटर जेट्स को सपोर्ट मिलेगा। उन पर मौजूद प्रेशर कम होगा। भारत के इस डील में फ्रांस से 22 सिंगल फीट, सीटर फाइटर जेट और चार डबल सीटर फाइटर जेट खरीदेगा। Double seater fighter jet training के लिए काम आएंगे। अगला, चीन के सरकारी टीवी सीसीटीवी ने दो मिनट का एक वीडियो जारी किया है। वीडियो में रोबोट डॉग को चलते, कूदते, लेटे हुए और पीछे चलते दिखाया गया है। एक मौके पर तो यह रोबोट एक सिमुलेटेड बिल्डिंग में इन्फेंट्री यूनिट का नेतृत्व करते हुए आगे बढ़ा। वीडियो में छह रोटर वाले एक हवाई ड्रोन को भी दिखाया गया जिसके जिस पे ऑटोमेटिक राइफल लगी थी। रोबोट डॉग्स और डॉग्स का सैन्य इस्तेमाल कोई नई बात नहीं, चीन इस दिशा में कहीं आगे बताया जा रहा है। पिछले साल भी सीसीटीवी के एक वीडियो में राइफलों से लैस ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डॉग्स का प्रदर्शन किया गया था। करीब चार साल पहले अमेरिकी एयरफोर्स भी रोबोट डॉग्स के जरिए खतरा भांपकर उनसे निपटने की तकनीक का प्रदर्शन कर चुकी है। अगला, पाकिस्तान के लोग दो वक्त की रोटी तक के लिए तरस रहे हैं, लेकिन वहां के हुक्मरानों ने पर परमाणु बम का नशा आज भी वैसा ही चढ़ा हुआ जैसे पहले था।
पाकिस्तान ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में किए गए परमाणु परीक्षण की आज 26वीं वर्षगांठ मनाई और कहा कि इस ऐतिहासिक कदम ने देश की क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए विश्वसनीय विश्वसनीय न्यूनतम प्रतिरोध सुनिश्चित किया है। पाकिस्तान के पीएम शहबाज नरीफ शरीफ ने अपने परमाणु धमाकों की 26वीं वर्षगांठ पर मंगलवार को देश में सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है। सोशल मीडिया मंच एक्स पर अपने संदेश में देश को बधाई देते हुए शरीफ ने कहा कि यह दिन राष्ट्रीय शक्ति के सभी पहलुओं का सामूहिक प्रयास का प्रतीक है। अगला, अगर भारत और ब्रिटेन के बीच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता तो स्कॉटलैंड की स्कॉच से लेकर कैडबरी की चॉकलेट भारत में काफ़ी कम कीमत पर मिलने लगती। लेकिन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक के एक ऐलान ने भारत के लोगों की इस उम्मीद पर पानी फेर दिया है। ब्रिटेन में आम चुनाव होने का वक्त से पहले करवाने के ऋषि सुनक के एक ऐलान ने भारत और ब्रिटेन के बीच होने वाले फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी FTA पर संशय की तलवार लटका दी है। भले ही राजनीतिक विश्लेषकों और रणनीतिकारों ये दावा कर रहे हों कि सरकार बदलने से द्विपक्षीय संबंध में बदलाव नहीं होगा, लेकिन सच तो यह है कि सत्ता परिवर्तन के परिवर्तन के साथ ही देश देशों के रिश्ते भी बदल जाते हैं। अगला, रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध जल्द समाप्त होता नहीं दिख रहा। अगर यूक्रेन ने पश्चिमी देशों की सलाह मानी तो मामला और बिगड़ सकता है। कम से कम रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का तो यही मानना। उन्होंने यूरोप में नाटो के सदस्यों के लिए नई चेतावनी जारी की है। मंगलवार को पुतिन ने कहा कि पश्चिम हथियारों के जरिए रूस के अंदरूनी इलाकों में हमले करने का प्रस्ताव सामने रखा रख ना, नाटो के आग नाटो के आगे आग से खेल रहा है। रूसी राष्ट्रपति ने कहा, इससे ग्लोबल युद्ध छिड़ सकता है। अगला, भारत की पहचान अभी तक दुनिया के सबसे बड़े हथियार खरीदार देश के तौर पर रही है, लेकिन मोदी सरकार के कार्यकाल में भारत हथियार बेचने वाले देश के तौर पर भी अपनी पहचान कायम कर रहा है। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में ये घोषणा की कि भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट पहली बार इक्कीस हजार करोड़ यानी दो दशमलव तिरसठ अरब डॉलर को पार कर गया और भारत अपने हथियार बेचने की क्षमता को दुगना करना चाहता है। लिहाजा भारत की इस आकांक्षा को पूरा करने के लिए LCA Tejas, BrahMos missile, light combat helicopters Pinaka, MLRS, Akash, SAM जैसे विनाशक हथियार अहम भूमिका निभा सकते हैं। हथियारों का बड़ा बाजार बनेगा भारत। डिफेंस एक्सपोर्ट में अपनी पहचान बनाना दुनिया भर के देशों में डिफेंस इंडस्ट्रीज एक प्रमुख लक्ष्य रहा है, क्योंकि इससे डिफेंस इंडस्ट्रीज को बगैर सरकारी मदद नए हथियारों के निर्माण के लिए रिसर्च करना, टेक्नोलॉजी बनाना, डिज़ाइन बनाना और प्रोडक्शन शुरू करना काफ़ी आसान हो जाता है। दुनिया के जो भी विकसित देश हैं, उन्होंने अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को तेज़ी से बढ़ाया है। अमेरिका, जापान, इसराइल और फ्रांस जैसे देशों ने टॉप 10 डिफेंस एक्सपोर्ट्स में अपना स्थान बनाया है। भारत भी इसी राह पर चल रहा है। धन्यवाद।